धर्मोऽस्तु मङ्गलम्। सर्वमङ्गलमाङ्गल्यं सर्वकल्याणकारकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनं, जैनं जयतु शासनम्। नमः श्रीवर्धमानाय निर्धूतकलिलात्मने सालोकानां त्रिलोकानां यद्विद्यादर्पणायते।
समोशरण का वर्णन ध्यान के अंतर्गत आया है। रूपस्थ नाम का धर्म ध्यान, ध्यान की सिद्धि के लिए रूपस्थ धर्म ध्यान की सिद्धि के लिए समोशरण का वर्णन किया है। दूसरी सामान्य बात यह है, भगवान की भक्ति में यदि ज्ञान का साथ मिल जाए तो परिणाम विशेष लीन होते हैं। मंदिर में जाते हैं, भगवान के दर्शन करते हैं, तो भगवान का आयतन कैसे होता है, जिसकी प्रतिकृति जिनालय है। जैसे जिनेंद्र प्रतिमा स्थापना निक्षेप से जिनेंद्र भगवान ही है, ऐसे ही जिनालय भी स्थापना निक्षेप से साक्षात समोशरण ही होता है। इसलिए एक बार अच्छी तरह से समोशरण का स्वरूप समझने का प्रयास करना चाहिए। भगवान की धर्म सभा कैसे होती है? समोशरण बाहर में पुण्य के उदय का परिणाम है। जिन जीवों ने शुद्ध चैतन्य ज्ञायक भगवान आत्मा की आराधना के साथ कषायों की विशेष मंदता में ये विकल्प किए थे या हुए थे कि ये तत्व सभी को समझ में आ जाएं। जिस तत्व को जान करके हमने सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र रूप मोक्ष मार्ग को प्राप्त किया, अर्थात सुख और आनंद के मार्ग को प्राप्त किया, ऐसा मार्ग सभी को मिले, सिर्फ मुझे मिले ये तो कषाय हो गई, और सभी को मिले ये करुणा का भाव है, दया का भाव है, पुण्य का भाव है। जो मुझे मिला, जो मुझे प्राप्त हुआ, जिसके प्राप्त नहीं होने से मैं दुखी था, पर्याय पर्याय में भटकता था, अनादिकाल से परेशान था, जिस मार्ग को प्राप्त करके अनादि की परेशानी मिट गई, उस मार्ग को सिर्फ मुझे ही नहीं सभी को प्राप्त हो, सभी का कल्याण हो, सभी का आत्महित हो, सभी दुखों से मुक्त हो, ऐसी परम उदात्त भावना जिस जीव की होती है, सहज ही उसे इस प्रकार की तीर्थंकर प्रकृति का बंध होता है। दर्शन विशुद्धादि षोडश भावनाएं भाने वाला जीव, भाने वाला जीव का अर्थ इतना सही है, कोई बुद्धिपूर्वक नहीं भाते, अंतरंग से सहज ही ऐसे परिणाम उत्पन्न होते हैं, प्रकट होते हैं, विकल्प होते हैं कि न सिर्फ मैं बल्कि जितने भी जीव संसार में हैं वो सभी जीव इस मूल मार्ग को प्राप्त करें और दुखों का अभाव करें। ऐसे षोडश कारण आदि भावनाओं को भाने वाले, कषायों की विशेष मंदता रखने वाले, वो तो सहज का ही काम है। जीवों को जब सर्वोत्कृष्ट पुण्य प्रकृति, तीर्थंकर प्रकृति का बंध होता है, हम्म, और कल्याणकों में जब केवल ज्ञान कल्याणक उनका होता है, तो उस समय इंद्रों का आसन हिलता है। अवधि ज्ञान से जान करके वो कुबेर को आज्ञा देते हैं, समोशरण की रचना होती है, अलौकिक रचना है। और इसके बारे में आचार्यों ने जगह जगह कहा है कि इसका वर्णन हमारे द्वारा संभव नहीं है।
हाँ हाँ मा, हाँ हाँ हाँ। मानस्तंभ प्रतिरूप के लिए ही रचना समझ में आती है कि जैसे समोशरण है, जिनालय भी समोशरण है, तो वहाँ भी मानस्तंभ होते हैं, तो यहाँ भी मानस्तंभ हो, ऐसा समझ में आता है कि मानस्तंभ भी उसी का प्रतिरूप है। और जितने जितने अनुरूपता लाई जाएगी उतने उतने भाव बनते हैं। एक तो ये समझ में आता है। दूसरा मानस्तंभ के बारे में, हालांकि शास्त्र आधार आज तक नहीं मिला, लेकिन समझ में आता है कि जैसे सूतक पातक में मंदिरों में प्रवेश नहीं है तो दूर से ही दर्शन, ऐसा समझ में आता है, शास्त्र आधार नहीं मिला है। तो ये भी एक आज की परिस्थिति में उद्देश्य हो सकता है। कल अपन धूलीसाल कोट तक पहुंचे थे, शुरुआत रिवीजन कर लेते हैं कि कोई जीव जिसे भगवान के समोशरण आया इसका पता चला, तो वह जीव यदि उसको विकल्प हो, पता होने के साथ साथ पुण्य का उदय भी हो, भगवान का समोशरण आया है ये ज्ञान तो हो गया, लेकिन पुण्य का उदय नहीं होगा तो वहां जाकर बैठने की भावना नहीं होगी, देखने की भावना नहीं होगी, दर्शन की भावना नहीं होगी। तो पता होने के साथ साथ जिसके पुण्य का उदय होता है, है ना, ये हमेशा ही मैं कहा करता हूँ और मुझे आधार मिला है चर्चा संग्रह का, कि जहाँ ये बताया गया आशय ये है कि मंदिर में जाकर सोने वाले के भी पुण्य का बंध होता है। भावना सुनने की थी, अभिप्राय सुनने का था, लेकिन दर्शन मोहनी के तीव्र उदय से नींद आ गई, है ना, और नींद आ गई, ये तो तीव्र कर्म का उदय हो गया, लेकिन भावना ऐसी थी। और हर चीज कहीं राग द्वेष करने की आवश्यकता नहीं है, कहीं समता भाव रखने की बात है। कोई सुनता है तो ठीक, और नहीं सुनता है तो भी ठीक। यदि मैं सुनता हूँ तो समझ लेना मेरे पास पुण्य के परमाणु इस जाति के उदय में आए हैं। और यदि ये उदय में नहीं आते और पाप के परमाणु उदय में आते तो यदि किसी जीव को समोसरण के आने का पता चल गया और वो समोसरण के में पुण्य के उदय से दर्शन के लिए निकला, तो दर्शन के लिए जब वो निकलता है तो समोसरण में उसे प्रवेश करना है। तो समोसरण में प्रवेश करने के लिए सीढ़ियों पर पहला पैर रखेगा, वहाँ से बीस हजार सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ जाएगा। सारा समोसरण ठोस होता है, ऐसा नहीं कि अपने दीवार की तरह सीढ़ियाँ लगा दी, ये जैसे चारों तरफ सीढ़ियाँ हैं ना, तो सीढ़ियाँ हैं का मतलब ये नहीं कि अपन जैसे लकड़ी की सीढ़ी आज की, क्योंकि वर्तमान के संस्कार पड़े हुए हैं हमारे, वो होते ही है सामान्य रूप से। तो ऐसा नहीं कि सीढ़ियाँ लगा दी चार, बाकी नीचे खुला है मौत के कुएं की तरह, या जो आजकल दिखाई देते हैं ना वैसे, ऐसा नहीं है। ठोस रत्नमय ये समोसरण होता है। पहली सीढ़ी पर पैर रखा, फिर वो ऊपर चला गया। तो ऊपर जाने के बाद वहाँ पर उसे धूलिसाल कोट तक जाने के लिए सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती है। धूलिसाल कोट तक जाने के लिए सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती है। अपन कल्पना कर रहे, कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से ये समझ में आ जाए। तो बीस हजार सीढ़ियाँ चढ़ कर के ऊपर आ गया है ना, वहाँ तक तो जीव अपने आप आता है, फिर उसके बाद उसको सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती है, क्योंकि धूलिसाल कोट के आभ्यंतर भाग में और बाह्य भाग में सीढ़ियाँ होती है। आभ्यंतर भाग में और बाह्य भाग में सीढ़ियाँ होती है। अब वो जो जीव वहाँ पहुँचा है, अब बाह्य भाग में ही पहुँचा है, अभी बीस हजार सीढ़ियाँ चढ़ करके आया है, तो बाह्य भाग में आने के बाद वहाँ वो सीढ़ियाँ चढ़ेगा तो धूलिसाल कोट में प्रवेश करेगा। ठीक है, अब सीढ़ियाँ चढ़ेगा तो प्रवेश करेगा, तो वहाँ सीढ़ियाँ हैं। और वर्णन ऐसा आता है कि धूलिसाल कोट के आभ्यंतर भाग में और बाह्य भाग में क्या है, सीढ़ियाँ हैं। क्यों है? क्योंकि धूलिसाल कोट तीर्थंकर परमात्मा के शरीर की जो ऊंचाई है उससे चौगुणे ऊंचे होते हैं। बात समझ में आ गई? चौगुणे ऊंचे होते हैं मतलब धूलिसाल कोट की ऊंचाई ज़्यादा होती है और नीचे जो चौड़ाई है वो कम है। क्यों? कि तीर्थंकर परमात्मा का शरीर यदि 500 धनुष का है तो ऊंचाई कितनी हो गई? 2000 धनुष। और जब 2000 धनुष ऊंचाई है उसी समय जो धूलिसाल की चौड़ाई है वो 333 एक बटा तीन धनुष होती है। तो 333 धनुष एक बटा तीन को अपन छोड़ दे अभी मोटे तौर पर, तो 333 धनुष तो हो गई चौड़ाई, ऊंचाई कितनी रही? 2000, मतलब ऊंचाई ज़्यादा हो गई ना, ऊंचाई ज़्यादा हो गई। तो आभ्यंतर भाग में और बाह्य भाग में सीढ़ियाँ होती है। पहले 20,000 सीढ़ियाँ चढ़ करके आए, फिर उन सीढ़ियों को चढ़ कर, चढ़ करके धूलिसाल कोट में प्रवेश हो जाता है। वहाँ पर धूलिसाल कोट जहाँ है वो गोपुर द्वार सहित है। किससे सहित है? गोपुर द्वार सहित है। उस गोपुर द्वार के बाहर, गोपुर द्वार के बाहर और भीतर सैकड़ों तोरण होते हैं। सभी तोरण रत्नमयी होते हैं और तिलोय पन्नति के अनुसार इन तोरणों के अलावा गोपुर द्वारों के बीच दोनों पार्श्व भागों में रत्नों की एक-एक नाट्यशाला होती है। पार्श्व भाग में मतलब गोपुर द्वार पार करने के बाद, और बाहर उसके जो सीढ़ियाँ होती है वो रत्नमयी होती है, जिसको चढ़ करके ऊपर जाना है वो रत्नमयी सीढ़ियाँ होती है। और गोपुर द्वार स्वर्ण के होते हैं और गोपुर द्वार की रचना भी तीन भूमियों से अर्थात तीन पीठ सहित होती है। जैसे तीन पीठ पर मानस्तंभ विराजमान होंगे उसकी चर्चा आएगी, वैसे गोपुर द्वार भी तीन पीठ सहित होते हैं। गोपुर द्वारों पर मनुष्य और देवों के अनेक युगलों की रचना होती है। किसकी रचना होती है? अनेक युगलों की रचना होती है। युगलों की रचना समझ गए? रत्नमयी होती है। और गोपुर द्वारों पर धूप घट युक्त पुतलियां होती है। पुतलियां मतलब जैसे युगलों के आकार हैं वैसे ही, जैसे अपन खिलौनों में कोई चीज है मनुष्याकृति, वैसी आकृति की पुतलियां होती हैं। उन पुतलियों के हाथ में धूप घट होते हैं। दरवाजे पर, गोपुर द्वार पर ही क्या होता है? धूप घट होते हैं। कोई एक कल्पना है ये कि थोड़ी देर पहले गंदगी में, बदबू में रहा था घर पर या कहीं ऐसे, वहां या गंध का लोभी जब ऊपर पहुंच गया तो गोपुर द्वार पर ही उसको सुगंध मिल गई। अब उसी में ही मस्त हो जाए तो वहीं अटक जाए। समोशरण में अटकने के साधन यदि अभिप्राय में वो भाव नहीं हो शुद्ध तत्व को सुनने का, तो अटकने के स्थान बहुत है। लोक में भी यहां तक पहुंचने के साधन, मतलब इन साधनों के बीच में बाधक साधन बहुत है। और यहां पहुंचने के बाद भी प्रमाद एक ऐसा साधन है, यहां तो बैठ गया आकर के और सुनने का उत्साह नहीं हो तो यहां बैठने पर भी प्रमाद एक बाधक साधन ऐसा बन जाएगा कि सुनने का मन नहीं करे। तो गोपुर द्वार पर क्या क्या होता है? उनकी सीढ़ियां रत्नों की है, धूप घट होते हैं जिनमें गोशीर्ष, मलय चंदन, काला गुरु, प्राचीन पूजनों में शब्द आते हैं। कौन कौन से? गोशीर्ष है, मलयज तो छोटे दादा के पूजन में भी है, मल मलयज कहो या मलय चंदन कहो, काला गुरु आदि। धूप की गंध उन घटों से निकलती है। गंधकुटी का नाम भी गंधकुटी इसलिए है कि तीर्थंकर परमात्मा के सर्वांग से गंध निकलती, उसकी चर्चा तो वहां करेंगे। धूप घट गोपुर द्वार पर ही होते हैं, वहां से गंध निकलती है। इसके अलावा गोपुर द्वार पर अष्ट मंगल द्रव्य होते हैं और 108 108 की संख्या में होते हैं। कितने होते हैं? हाँ, मंगल द्रव्य आठ होते हैं। और ये जो अष्टमंगल द्रव्य हैं, ये 108 108 की संख्या में गोपुर द्वार पर ही हैं। इसके अलावा नौ निधियां, कौन सी निधियां? नौ निधियां, ये भी 108 108 की संख्या में गोपुर द्वार पर होती है। बात समझ में आ गई? यदि आपने चक्रवर्ती का वर्णन पढ़ा हो तो चक्रवर्ती नौ निधियों का स्वामी होता है। और चर्चा संग्रह में ऐसा लिखा है कि एक एक निधि की सेवा एक एक हजार देव करते हैं। ऐसा आता है कि एक एक निधि की सेवा एक एक हजार देव करते हैं। और संख्या में चक्रवर्ती के तो एक एक ही होती है, और कितनी निधि हो गई? नौ निधि वहां पर। और यहाँ गोपुर द्वार जो कि बिल्कुल बाहर का दरवाजा है, वहां पर नौ, ये जो नौ निधियां हैं कैलाश जी, 108 108 की संख्या में ये जो नौ निधियां, नाम सुने कभी? बताऊं तो लिख लो, आगे के लिए पक्के हो जाएंगे। चक्रवर्ती के तो एक एक की संख्या में है, और तीर्थंकरों के बाहर के दरवाजे पर ही एक सौ आठ एक सौ आठ की संख्या में पड़ी हुई है। है? तो चक्रवर्ती से कितने अधिक गुना पुण्य का उदय तीर्थंकर परमात्मा के होता है, ये तो एक अर्थ इसमें से भी समझ लेना। नौ निधियां, पहली निधि का नाम है काल, दूसरी महाकाल, तीसरी निधि का नाम है पांडु, चौथी निधि का नाम है माणवक। माणवक शब्द पढ़ा होगा आपने कारक प्रकरण में, बालक अर्थ है वहां पर। माणवक चौथे नंबर पर थी। काल, महाकाल, पांडु, माणवक, शंख, पद्म, नई सर्प, पिंगल, और नाना रत्न। नाना रत्न नाम है उस निधि का, नाना रत्न। काल रिवीजन कर लो, काल, महाकाल, पांडु, माणवक, शंख, पद्म, नैसर्प, पिंगल और नाना रत्न, नौ निधियां हैं। ये क्या काम करती है कि ये ऋतुओं के अनुसार फल देती है। जैसे कल्प वृक्ष फल देते हैं, वैसे ये निधियां भी ऋतुओं के अनुसार फल देती है। तुल्य पंडिति में ये वर्णन आता है, ऋतुओं के अनुसार ये फल देती है। और ये क्या-क्या देती है? जैसे काल नाम की पहली निधि है, वह निधि हो गई, निधियों के नाम हो गए, क्या चीज देती है ये भी पता चले। तो काल नाम की जो निधि है, हम्म, वो मालादिक द्रव्य देती है। काल नाम की निधि मालादिक द्रव्य देती है। महाकाल नाम की जो निधि है वह भाजन अर्थात बर्तन देती है। भाजन अर्थात बर्तन देती है। पांडु नाम की जो निधि है वो धान्य देती है। वहाँ आवश्यकता नहीं है, ये पुण्य का फल, पुण्य का उदय, हम्म, कि तीर्थंकरों को कुछ देने की आवश्यकता नहीं है। लौकिक में जो चीज चाहिए वो भी मिल जाए और अलौकिक तत्व ज्ञान दिव्य ध्वनि भी वहाँ सुनने को मिल जाए। भाजन ये महाकाल नाम की निधि देती है, पांडु नाम की निधि धान्य देती है, माणवक नाम की जो निधि है वो आयुध, आयुध शस्त्र आदि देती है। शंख नाम की निधि वाद्य यंत्र देती है, वाद्य यंत्र देती है वो शंख नाम की निधि। पद्म नाम की निधि वस्त्र देती है, पद्म नाम की निधि वस्त्र देती है। नैसर्प नाम की निधि महल मांगो तो महल दे दे, प्रासाद मकान तीन खंड का चार खंड का जैसा भी वो जो नयसर्प नाम की निधि है वो प्रासाद देती है, पिंगल नाम की निधि आभूषण देती है। सजने धजने की इच्छा हो, बिना अंगूठी के पहुंच गए, बिना चैन के पहुंच गए हो, है? तो वहाँ वो चीज़ें भी मिल जाए। और नाना रत्न नाम की जो निधि है वो नाम के अनुरूप रत्नों को ही देती है। ये नौ निधियां थी, उनके कार्य थे, ये ऋतुओं के अनुसार जो जो चीज़ चाहिए। जैसे आभूषणों में भी चांदी ठंडी होती है, अब गर्मी के दिन हो तो ठंडी चांदी के आभूषण दे दें, सर्दी में ठंड होती है तो सोना गर्म माना गया तो वो आभूषण दे देंगे। ये बाहर तो यूं पड़ी रहती है। इससे हमें उपदेश ये भी ग्रहण करना चाहिए कि पुण्य का उदय है, पुण्य का भोग नहीं है। यहाँ पुण्य का उदय नहीं है और पुण्य के भोगों के लिए जीव तरसता है, है? वहाँ सभी ज्ञानियों के साथ यही बात है कि सभी ज्ञानियों के परिणाम यदि देखे जाए, बाह्य में पुण्य का उदय हो, है, तो बाह्य के पुण्य के उदय को भोगने का भाव नहीं है। अंतरंग में चैतन्य का भोग इतना हो जाता है, इतने तृप्त वहां हो जाते हैं कि बाहर के पुण्य के उदय को भोगने का विकल्प ही नहीं आता है, है? भोग का मतलब क्या कि मुनिराज हैं, नग्न दिगंबर भावलिंगी संत हैं, उनकी जय जयकार होती है, तो वो जय जयकार की तरफ उनका लक्ष्य भी नहीं है। कोई नमस्कार करता है अथवा नहीं करता, उधर भी लक्ष्य नहीं है। आत्मा के आनंद में इतने लीन रहते हैं कि चर्चा संग्रह के अनुसार यदि चर्चा की जाए, इतने तृप्त होते हैं, इतने प्रसन्न होते हैं कि कई बार तो आंखों से आंसू आ जाए खुशी से कि आज तक मुझे जिस तत्व की प्राप्ति नहीं हुई वो चैतन्य निधान मुझे मिल गया है। मुनिराज वन जंगल में भी क्यों जाते हैं कि जो निधि मुझे मिली है उसके भोग में कोई बाधक नहीं बने, इसलिए वन जंगल में जाते हैं। तो यदि कोई जय जयकार करें तो उधर भी उनका उपयोग नहीं होता है। देखो कितने लोग मुझे मानते हैं, ऐसा विकल्प आ गया, इसका मतलब वो जीव पुण्य का भोग कर रहा है।
बात समझ में आ गई? कितने लोग मानते हैं, कितने लोग जानते हैं, ये क्या है? पुण्य के उदय को भोगना है। ज्ञानियों को पुण्य के उदय की इच्छा नहीं, पुण्य का उदय हो तो भोग की इच्छा नहीं, और भोग की इच्छा ही नहीं है तो भोग कहाँ से होगा? बाहर में तीर्थंकर प्रकृति के ऐसे पुण्य का उदय, गोपुर द्वारों पर 108 108 की संख्या में निधियां पड़ी रहती हैं, है? और गोपुर द्वारों के आगे चले गए तो धूलीसाल कोट में पहुंच जाएंगे। हम्म? जो धूलीसाल कोट है वो सिर्फ दीवार जैसी रचना नहीं है, जो उसका क्षेत्र है 333 सही 1/3 योजन। उस धूलीसाल कोट के दोनों ओर, धूलीसाल कोट के दोनों ओर गोपुर द्वारों से अपन अंदर आ गए। तो अंदर आ गए तो सबसे पहले गोपुर द्वार पार कर लिया, तो पार करते ही भीतर दो नाट्यशालाएं। गोपुर द्वार पार कर लिया अपन ने, आगे बढ़ गए। थोड़ा सा चित्र बनाने की कल्पना मतलब कोशिश करें अपन कि गोपुर द्वार पार कर लिया, क्योंकि सीढ़ियां चढ़ करके गोपुर द्वार तक आ गए, वहां पर ज्योतिषी देव मिल गए, जय जिनेंद्र हो गई, है ना? नहीं तो हाथ में डंडा है, जय जिनेंद्र नहीं करो तो, है? गोपुर द्वार पर ज्योतिषी देव मिल गए थे, जय जिनेंद्र हो गई, फिर आगे बढ़ गए। गोपुर द्वार कैसा था कि नौ निधियों है, वाला था, संख्या 108, अष्ट मंगल द्रव्य वाला था, धूप घट वाला था, और इसके अलावा तोरण वाला था। उससे गोपुर द्वार से हम ऊपर चढ़ गए, है ना, और नीचे उतर गए। अब यहाँ शुरू होने वाला है धूलीसाल कोट, तो गोपुर द्वार के ठीक पीछे, ये तो हो गया द्वार, हम अंदर आ गए। गोपुर द्वार पार करते इधर और उधर वीथियों के दोनों कोनों में, कल्पना हो रही ना, समझ में आ रही बात कि इधर और उधर गोपुर द्वार चार है, विजय, वैजयंत, जयंत, अपराजित, इनके नाम है। वो गोपुर द्वार अब पूर्व दिशा से अपन प्रवेश करें तो विजय नाम का गोपुर द्वार हमने तो पार कर लिया, आगे बढ़े, गोपुर द्वार जहां खत्म हुआ उसके जो विधि है, विधि को छोड़ देना, दोनों ओर दो दो नाट्यशालाएं।
अब आप ऐसा मत समझना कि एक कोने में बना दी होगी, क्षेत्र है उसका वो। अब नाट्यशाला भी कैसी कि एक एक नाट्यशाला के बत्तीस बत्तीस रंगमंच होते हैं। समझ में आ गई? नाट्यशाला पूरी एक और उस पर मंच कितने, जिस पर देवांगनाएं नृत्य करती है, हाँ? जिस पर देवांगनाएं नृत्य करती है, रंगमंच कितने? बत्तीस। और एक एक रंगमंच पर बत्तीस बत्तीस देव कन्याएं, कितने हो गए? एक नाट्यशाला, एक नाट्यशाला से आश्रित कितने रंगमंच हैं? बत्तीस। और एक एक रंगमंच पर बत्तीस बत्तीस देव कन्याएं नृत्य करती है, अभिनय सहित नृत्य करती है, भगवान के विजय गीत गाती है। सिर्फ नृत्य नहीं कर रही है, समझ में आ गई बात? सिर्फ नृत्य ही नहीं करती है, बल्कि भगवान के गीत, विजय गीत गाती है। कर्मों पर इन्होंने कैसे विजय प्राप्त की है, उनके कर्मों पर विजय के गीत गाती है। और वहाँ भगवान की ओर अभिमुख होकर के बत्तीस की बत्तीस रंगमंचों की कन्याएं, सबका मुंह भगवान की तरफ, भगवान की तरफ पीठ किसी की नहीं, वहां से ही भगवान को पुष्पांजलि क्षेपित करती हैं। पुष्पांजलि का मतलब ये फूल नहीं, वनस्पति का ही, हम्म? वहीं से पुष्पांजलि का क्षेपण करती है। और वो जो रंगमंच है, नाट्यशाला है, इसको अपन आगे पार कर लेंगे तो फिर वो शुरू हो जाता है। धूलीसाल कोट का ही अंश है। दाईं ओर जाएंगे तो धूलीसाल कोट, बाईं ओर जाएंगे तो वहाँ पर भी धूलीसाल कोट है। धूलीसाल कोट में जब हम प्रवेश करते हैं तो वहाँ पर स्वर्णमय दो बड़े बड़े खंभे मिलेंगे, धूलीसाल कोट के इधर भी और इधर भी। क्या है? दो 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 स्वर्णमय खंभे हैं जिन पर रत्नों के मकराकृत तोरण द्वार हैं, उन पर रत्नों की ही मालाएं लटकती हैं। तो ये अभी अपन वहीं हैं, कहाँ? हाँ, धूलीसाल कोट में ही पहुँचे हैं। धूलीसाल कोट को पार करके आगे चलेंगे तो सबसे पहले हमें चैत्य प्रासाद भूमि, धूलिसाल कोट कल भी पढ़ा था अपन ने, आज भी है, कोई विशेष बात होगी तो दोबारा बता देंगे। धूलिसाल कोट को पार करने के बाद चैत्य प्रासाद भूमि है। कौन सी भूमि आती है? चैत्य प्रासाद भूमि आती है। धूलिसाल कोट सिर्फ कोट नहीं है। दोबारा कोई विकल्प आया वो बता रहा हूं आपको कि धूलिसाल कोट को आज की भाषा में हम क्या कहेंगे भाई जी? चार दीवारी। धूलिसाल कोट को क्यों ऊंचा होता है ना ये, तो चार दीवारी। कभी पुराना जयपुर देखा हो या आज भी हो सांगानेरी गेट, न्यू गेट, ये जो है ना जो दीवार सहित है, तो ऐसी जो चार दीवारी है वो धूलिसाल कोट है, है ना? और जैसे चार दीवारी से आशय सिर्फ इतना मत समझना कि चार दीवारी तो सिर्फ दीवार हो गई आज की, लेकिन वो जो धूलिसाल कोट जिसे हम चार दीवारी कहेंगे वो अनेक मार्गों से युक्त है। वहाँ पर बड़ी बड़ी अट्टालिकाएं, बड़े महल को अट्टालिका कहते हैं, बड़े बड़े महल बने हुए उसके आभ्यंतर भाग में दोनों ओर बड़े बड़े महल है और वहाँ पताकाएं हैं। आज भी कहीं फंक्शन होता है ना, वो झंडे लगाते हैं होटल वोटल में भी, वो बाहर के हिस्से में, और या कोई आता जाता है नेता वेता तो वो होता है ना, झंडे लगाते हैं। वैसे ही वहाँ बड़े बड़े महल है धूलिसाल कोट में, और पताकाएं भी वहाँ फहराती हुई रख, मतलब फहरती है। बीच बीच में तोरण द्वार है। धूलिसाल कोट में सैकड़ों हर जगह तोरण द्वार है, हर जगह वो तोरण द्वार जाने वाले का स्वागत करते हैं। जगह जगह तोरण द्वार है जिस पर चमकदार रत्नों के हार लटके हुए रहते हैं। धूलिसाल कोट के बाद चैत्य प्रासाद भूमि आती है। चैत्य अर्थात जिन मंदिर, जिनपुर, और प्रासाद अर्थात महल। चैत्य अर्थात यहाँ पर चैत्य का अर्थ प्रतिमा होती है और चैत्यालय मतलब जिन मंदिर। तो यहाँ चैत्य संक्षेप में कहा, मध्यम पदलोपी समास भी हो सकता है ये, कि चैत्य अर्थात इस भूमि पर। बात समझ में आ गई? कल बताया था कितनी बड़ी है ये, एक सही पांच बटा छह योजन चौड़ी है, कल बताया था ना, याद होगा।
नहीं बताया? अच्छा, चैत्य प्रासाद भूमि तक अपन कल धूलीसाल कोट और हाँ धूलीसाल कोट में ही अटक गए थे ना। चल, ये सामान्य बात बताई थी कि धूलीसाल कोट और चैत्य प्रासाद भूमि चार हजार धनुष में है, है ना। धूलीसाल कोट और चैत्य प्रासाद भूमि चार हजार धनुष में है, मतलब आधा योजन में है। और पहली वेदी और दूसरी खाती का भूमि ये भी चार हजार योजन में है, क्योंकि ये चार रचनाएं चार हजार धनुष में, योजन में नहीं, चार हजार धनुष में, चालीस चार हजार धनुष में धूलीसाल कोट और चैत्य प्रासाद भूमि दो हो गया। और उस चैत्य प्रासाद भूमि के बाद पहली वेदी आएगी, वो वेदी और दूसरी खातिका नाम की भूमि, ये दोनों चार हजार धनुष में हैं। धूलीसाल कोट और चैत्य प्रासाद भूमि ये भी चार हजार धनुष में है। आठ हजार धनुष का एक योजन होता है, तो मिला करके आठ हजार धनुष हो जाएंगे और आठ हजार धनुष का एक योजन होता है, चार कोस का एक योजन होता है, या फिर आठ हजार धनुष का। अब कोष को भी यदि धनुष में बांटेंगे कि दो हजार धनुष का एक कोष होता है, इस तरीके से। तो चैत्य प्रासाद भूमि एक पाँच बटा छः कोस होती है, एक पाँच बटा छः कोस होती है। समझ में आ गई बात? धूलीसाल कोट से कई गुना बड़ी होती है। कौन सी? चैत्य प्रासाद भूमि, उससे तो कई गुना बड़ी हो गई, वो तो तीन सौ तैंतीस धनुष ही है, है ना। धूलीसाल कोट तीन सौ तैंतीस धनुष ही है। बाकी सभी रचनाओं के साथ धूलीसाल कोट को की जो चैत्य प्रासाद भूमि की जो चौड़ाई, उससे तो बारह, लगभग बारह गुना अधिक बैठती है। तो चैत्य प्रासाद भूमियाँ धूलीसाल कोट के बाद है। इनका नाम चैत्य प्रासाद भूमियाँ क्यों पड़ा? कि वहाँ जिनालय है, जिन मंदिर है और प्रासाद भी है। एक जिनालय है तो पांच प्रासाद है।
बात समझ में आ गई? ऐसा भी संभव है, हालांकि जिनवाणी में ऐसा नहीं आया, लेकिन कल्पना मैं कर रहा हूं, इसको मेरा, मेरा समझ लेना कि बीच में यदि जिनालय है तो पांचों ओर उसके चारों दिशाओं में, पांच दिशाओं में क्या बने हुए हैं? प्रासाद बने हुए हैं। जिनवाणी में नहीं है, मैं कल्पना मात्र बता रहा हूं आपको, समझ में आ गई बात? अब वो पांच महल चारों ओर ही अंतराल से हो सकते हैं। तो एक महल नहीं, एक जिनालय, उसके चारों ओर कितने मंदिर? पांच मंदिर होते हैं। ये चैत्य प्रासाद नाम की भूमि में अनेक प्रकार की वापिकाएं हैं। हम्म? अनेक प्रकार की वापिकाएं हैं। और भाई जी तिलोय पन्नति में ऐसा आया है कि वापिकाओं में कोई अपना मुंह देखे तो वहां सात भवों की जानकारी हो जाए, दिखते हैं। अब तक तो भामंडल में ही सुना, यही सुना था कि वापिकाओं के जल में यदि कोई अपना परछाई प्रतिबिंब देखे तो उसमें उसको वर्तमान के अलावा पीछे के तीन और आगे के तीन, हाँ उसमें भी दिखते हैं। मान लो कोई जीव विशेष वैराग्य वाला, विशेष रुचि वाला हो और सीधे पहुंच जाए कहाँ? भगवान के पास, तो वहां। दूसरी बात जो मेरे समझ में आती है कि भामंडल का मतलब जो हम गोल बनाते हैं ना, ऐसा चित्र दिमाग में मत रखना। जैसे कोहरा होता है ना, है? कोहरे की तरह भगवान के शरीर से आभा निकलती है। कोहरा तो उदाहरण मात्र बताया मैंने। वो जो आभा निकलती है सर्वांग से, उसको आभा मंडल कहते हैं। बात वो तो केवल पीछे प्रतिरूप बनाया है कि भगवान के सर्वांग से वो वो आभा निकलती है, उस आभा में, रोशनी में जीवों को अपने भव दिखते हैं, न कि भगवान के पीछे देखना पड़ेगा। बात समझ में आ गई? भगवान के सर्वांग से जो आभा निकलती है, उसका जो ओरा बनता है, है? उस ओरे में जीवों को सात भव दिखाई देते हैं। मान लो सीधा कोई जीव पहुंच गया, उसके लिए तो वो वो है, लेकिन मान लो भगवान तक नहीं पहुंचे और बीच में वैराग्य प्राप्त करने के लिए भी यदि कोई वैराग्य उस घटना के द्वारा प्राप्त करे तो जलाधिक में, ये तो सहज रचना है, ये तो अपन अर्थ निकाल रहे हैं कि जल में यदि कोई देखे तो उसको सात भव दिखाई देते हैं। एक बात, वहां नहाने धोने की मनाही तो है नहीं, नहाने धोने की मनाही नहीं है। यदि कोई नहाए तो जल, वहां के जल से स्नान करे तो वर्तमान भव संबंधी, मतलब वर्तमान जो भव है उस वर्तमान भव संबंधी उसको आगे पीछे की जानकारी हो। प्रतिबिंब देखने वाले को भव दिखे और नहाने वाले को वर्तमान के भव संबंधी घटनाओं की आगे की और पीछे की जानकारी मिले। बात समझ में आ गई? जो वापिकाएं हैं, चैत्य प्रासाद भूमि में वापिकाएं हैं और
आप गाँव में सीढ़ियाँ लगी हुई थी।
और वापिकाओं का तो वर्णन ऐसा आता है, भाई जी ने पूछा इसलिए बता रहा हूं आपको। रत्नों की सीढ़ियां, तोरण द्वार, कमल, तरह तरह के पक्षी हैं, तोरण भी बने हुए हैं, वेदियां बनी हुई है। किनकी? वापिकाओं की। वापिकाओं की वेदियां बनी हुई है, वापिकाओं पर तोरण है, वापिकाओं पर मालाएं लटक रही है, वहां पर पक्षी है ना, पक्षी भी हैं जो आवाज कर रहे हैं, और जितनी अपन लौकिक समझ सकते हैं ना, तितलियां, कमल, भंवरे, वो सब है वहां पर। और अलौकिक है। ये तो गए चैत्य प्रासाद भूमि के बीच की बात। अभी तो अपन को पहुंचना है मानस स्तंभ पर। ये वीथी को अपन ने नहीं छोड़ा। किसको नहीं छोड़ा अपन ने? वीथी को। नाट्यशाला पार कर ली, नाट्यशाला पार कर ली ना। नाट्यशाला पार करने के बाद धूलीसाल कोट आ गया था, धूलीसाल कोट भी हमने पार कर लिया। और अभी हम कहाँ पर है? महावीथी पर ही हैं। और महावीथी पर हम चलने लगे तो हमने एक स्टेशन छोड़ दिया पीछे, धूलीसाल कोट का। अब क्या आ गया आगे? चैत्य प्रासाद भूमि का स्टेशन आने वाला है। लेकिन चैत्य प्रासाद भूमि ये तो रह गई दाईं तरफ, बीच में तो रास्ता खुला है ना। तो इस चैत्य प्रासाद भूमि दोनों तरफ और महावीथी पर हम खड़े हैं, अभी एक कदम भी आगे नहीं बढ़े, महावीथी पर खड़े हैं। धूलिसाल कोट हमने पार कर लिया और है महावीथी पर, जिसके दोनों और अब चैत्य प्रासाद भूमि प्रारंभ होने वाली है, है ना। उस चैत दोनों तरफ तो चैत्य प्रासाद भूमि और उस महावीथी के बीचों बीच मानस्तंभ, दोनों तरफ क्या आ गया? यदि कोई धूलिसाल कोट में मानस्तंभ बनाए, ज्यादातर रचनाओं में मिलेगा। धूलिसाल कोट को पार करने के बाद चैत्य प्रासाद भूमि, जो कि धूलिसाल कोट से लगभग बारह गुनी अधिक चौड़ी है, उसके बीचों बीच में मानस्तंभ होते हैं। क्या होते हैं? मानस्तंभ होते हैं। अभी हम मानस्तंभ तक नहीं पहुंचे, जा रहे हैं आगे। सबसे पहले हमें कुंड मिलेंगे। क्या मिलेंगे? कुंड मिलेंगे। उन कुंडों पर हाथ पैर धो लीजिए। हैं वे नहाए नहीं हो तो कुएं तो बने हुए ही वहां पर, है ना। तो वहां सबसे पहले कुंड मिलेंगे, बराबर है। दो कुंड मिलेंगे, दाईं तरफ हो तो दाईं तरफ, बाईं तरफ हो तो बाईं तरफ। हालांकि सूक्ष्म वर्णन समोसरण का नहीं मिलता है, लेकिन ये जरूर समझ में आता है कि एक तरफ महिलाएं और एक तरफ पुरुष, दोनों के लिए दो कुंड बने होंगे। सूक्ष्म वर्णन नहीं आता है। तो दाईं तरफ भी कुंड मिलेगा और बाईं तरफ भी क्या मिलेगा? जल का कुंड मिलेगा। वो भी सारी रचनाएं रत्नमयी हैं वहां पर अभी, हैं? अभी जिस गोपुर से आप आगे आए हैं, हम आगे आए हैं, गोपुर के दरवाजे हम्म, सोने के होते हैं। गोपुर के जो द्वार थे वो किसके थे? सोने के थे। और इनकी जो नींव है वो वज्र की होती है। अभी दो कुंडों में हमने क्या कर लिया भैया? पैर धो लिए, है ना। पैर धोने के बाद वहां कुंड के ठीक पास में वापिका मिलेगी। क्या मिलेगी हमको? वापिका मिलेगी। ये तिलोय पन्नति के अनुसार रत्नकरण श्रावकाचार में इसको बावड़ी कहा है, और हरिवंश पुराण में कुंड के आगे जो है उसको द्रह कहा, सरोवर कहा। समझ में आ गई बात? सरोवर कहा।
अलग अलग नाम मिलते हैं। कुंडों के बाद सामान्य शब्द लेना हो तो जलाशय होता है। कुंडों के बाद क्या है? जलाशय है। ये जलाशय भी दिव्य अलौकिक रचना वाला, एक एक चीज भी अभी तो भगवान तक पहुंचे ही नहीं है, मानस्तंभ तक पहुंचना है तो जलाशय हमने पार कर लिया, हो गया, कुंड में हाथ पैर धो लिए। वापिका जो बनी हुई है या द्रह बना हुआ है, सरोवर है, उसको भी हम पार करके चले गए। कल्पना करना, एक चित्र बनाने की कोशिश। आगे गए तो सबसे पहले एक तोरण द्वार आएगा। क्या आएगा? तोरण द्वार आ गया। कब आएगा तोरण द्वार? हमने वापिका पार कर ली तो पहले क्या आएगा? तोरण द्वार आएगा। जो तोरण द्वार
भगवान तक पहुँचने में कितने तोरण द्वार मिलते? चार। भगवान तक पहुँचने में तोरण द्वार जो है वो कितने
तीन, तीन आएंगे। तीन जो है वहां पर, ऊपर की आवाज से सुनाई नहीं दे रहा है, जो पहला तोरण द्वार है, और ये जो तोरण द्वार है ये कोट का है। अभी सुनना ध्यान से, बीच में मानस्तंभ है जो तीन वेदियों पर बना हुआ है, और तीन वेदी के बाहर जो तीन वेदियां हैं वो तीन वेदी के बाहर तीन कोट है। मतलब आप सात गोले बना लीजिए, गोल। पहला बीच का जो गोला है वो तो मानस्तंभ का, दूसरे जो तीन गोले हैं वो तीन वेदियों के, और वेदियों के बाहर तीन गोले बना लेना, जो तीन किसके हैं? कोट के हैं। किसके हैं? तीन कोट। बाहर से तीन कोट हैं और उन तीन कोटों में चारों तरफ से तोरण द्वार है। समझ में आ गई बात? जो कोट है वो तो गोलाई वाले हैं, अब पूरे बंद नहीं है, प्रवेश के लिए दरवाजे होंगे ना, तो तीन कोट पर तीन द्वार मिलेंगे। तो वापिका से आगे बढ़े तो कोट आएगा जिसका दरवाजा होगा, उस दरवाजे से हम भीतर प्रवेश कर पाएंगे। मैं समझाने के प्रयास कर रहा हूं, समझ में आ रहा है थोड़ा बहुत, है ना? तो तीन कोट मिलेंगे, तीन कोट सहित तीन वेदियां होती है और तीसरी वेदी पर मानस्तंभ होता है।
और जो तीन कोट है वो चारों ओर द्वार वाले होते हैं। द्वार कहो, गोपुर कहो या तोरण कहो, है ना, वैसे बने हुए हैं। तीन कोट आपको मिलेंगे। वापिका पार कर ली, पहला कोट आ गया, उसके दरवाजे में से आगे चले गए तो क्या आ गया? है? दूसरा कोट आ गया, दूसरे कोट का दरवाजा आ गया, उसको पार कर लिया। फिर तीसरा कोट आ गया, तीसरे कोट को हमने पार कर लिया। तीनों कोट पार कर लिए। तीनों कोट पार करने के बाद एक बात और रह गई, वो बात ये कि कुंड के पास जो वापिकाएं हैं वो जल महल उसमें होते हैं। वापिकाएं जो है ना, वापिकाएं जो है सिर्फ सामान्य वापिका नहीं, उसके भीतर भी महल बने हुए हैं और वो महल लोकपालों के होते हैं। लोकपाल देव होते हैं ना, लोकपाल देव पता है ना आपको? इंद्र, सामानिक, त्रायतनी से पारिषद, आत्मरक्ष, लोकपाल, और तद्भव अगले भव से मोक्ष जाने वाले जीवों में आता है क्या नहीं नाम लोकपालों का? दक्षिणेंद्र, लोकपाल, सचेंद्राणी, हाँ, सर्वार सिद्धि के देव और लौकांतिक देव, है ना। ऐसे ही ये जो लोकपाल है वो बावड़ियों में उनके महल बने हुए होते हैं। जो बावड़ी है ना, जिसके कुंड में आपने पैर धोए, अपन ने पैर धोए, वो जो बावड़ियां हैं चारों दिशाओं में, एक मानस स्तंभ के चारों दिशाओं में चार बावड़ियां होती है और वहां पर लोकपालों के क्या होते हैं, महल बने हुए थे बावड़ियों के बीच में। जल महल कह सकते, जल में बने हुए होने से। ये बात बीच में कि तीन दरवाजे पार कर लिए हमने कोट के, फिर एक भूमि आती है, हरिवंश पुराण के अनुसार उस जगह का नाम है आस्थांग, आस्थ, आस्था आंगन, आस्थांगण। क्या नाम है? आस्थांगण नाम की भूमि आती। कहाँ आ गई है? तीन दरवाजे पार करने के बाद आस्थांगण नाम की भूमि आती है। यहीं पर बैठ करके, जैसे अभी विधान वगैरह हो रहा है ना, यहीं बैठ करके विधान कर लो, पूजन कर लो, भक्ति कर लो, यहीं से भगवान के दर्शन होते हैं।
यहीं से भगवान के भी दर्शन होते हैं और यहीं से दर्शन कैसे होते हैं? क्योंकि आप वीथी पर खड़े हो। नहीं ये बात समझ में? वीथी पर खड़े हैं अभी और वीथी से सीधे सामने भगवान के दर्शन होंगे। तो जिनके जैसे इंद्रियों के ज्ञान की शक्ति है, वहां से भी देवादिक को भगवान के साक्षात दर्शन होते हैं। कहां से? आस्थांगण नाम की भूमि से, जहां ऐसा वर्णन आता है तिलोय पन्नति में, निरंतर देव मनुष्य देवियां हैं, मनुष्यनियां वहां निरंतर कोई भगवान के गीत गा रही, कोई भगवान के भक्ति गा रही, कोई पूजन कर रही है, कोई पुरुष गीत गा रहा है, भक्ति कर रहा है। कहाँ वो आस्थांगण जो जगह बताई ना, तीन कटनी पार करने के बाद जो गुलाई है, उस गुलाई पर निरंतर हमेशा भक्ति करते हुए जीव, पूजन करते हुए जीव पाए जाते हैं। हम्म? उसके बाद तीन कटनी के बाद तीसरी पीठ आती है, फिर दूसरी पीठ, उसके बाद पहली पीठ, और वो पहली पीठ जो कि एक हजार धनुष की होती है। पहली पीठ एक हजार धनुष की होती है, उस पर, उस पीठ पर हरिवंश पुराण के अनुसार एक हजार कम, मतलब नौ सौ निन्यानवे धनुष गुलाई वाला मानस्तंभ गोल होते हैं। एक सौ निन्यानवे, नौ सौ निन्यानवे धनुष गोल, गुलाई समझ गए ना उसकी, एक कोने से दूसरे कोने तक की गोलाई नौ सौ निन्यानवे धनुष, ट्रिपल नाइन धनुष। ये तो हरिवंश पुराण के अनुसार। तिलोय पन्नति के अनुसार दो धनुष कम। वेदी कितनी बड़ी है? तीसरी पीठ कहो, वेदी कहो आज की भाषा में, वो पीठ कितनी बड़ी? एक हजार धनुष। अब हरिवंश पुराण के अनुसार एक धनुष कम मानस्तंभ गोल होते हैं, तो कितने गोल हो गए? हरिवंश पुराण के अनुसार गोल मानस्तंभ नौ सौ निन्यानवे धनुष होते हैं, और तिलोय पन्नति के अनुसार दो धनुष कम। कितने कम? दो धनुष कम। गोल होते हैं इसलिए गोल ही मानेंगे। अब ऊपर ऊंचाई कितने? कि तीर्थंकर के शरीर से बारह गुणे ऊंचे।
कितने गुणे ऊंचे? बारह गुणे ऊंचे। और गोल कितने? हम्म? तो गोल जो है हरिवंश पुराण के अनुसार नौ सौ निन्यानवे धनुष और तिल पन्नति के अनुसार नौ सौ अठानवे धनुष कम ऐसे गोल होते हैं। और हरिवंश पुराण के अनुसार ऊपर सिद्ध प्रतिमाएं होती है, नीचे का कोई उल्लेख नहीं किया। और रत्नकरण श्रावकाचार में सिर्फ नीचे ही जिन प्रतिमाएं होती है ये लिखा है, ऊपर का उल्लेख नहीं है। तिलोय पन्नति में लिखा है कि ऊपर और नीचे, वेदी के पार्श्व भाग में, मूल भाग में मतलब नीचे, और ऊपर भी जिन प्रतिमाएं होती है। तो तिलोय पन्नति के अनुसार अपन वर्णन पढ़ रहे हैं, तो वेदी के मूल भाग में और ऊपर भी जिन प्रतिमाएं ऊपरी भाग में भी होती हैं। अब बाकी चर्चा अपन कल कर लेंगे। कल
महाराज तो ये ठीक है तीर्थंकर ये उनका प्रताप है, इसलिए देव लोग आकर के मृदंग बजा रहे दर्शन पर अपने लिए क्या लाभ होगा ये सारी विभूति को समोसरण ये जो वैभव आप बता रहे हो त्रिलोक परिणति के और इसके हरिवंश पुराण के आधार पर, तो इन लोगों का अभी तक वहां तक पहुंचे ही नहीं है।
हाँ हम्म
फिर इसका मतलब तो बावड़ियों में और महलों में और इसी में रह गए थे।
हम्म
जो आपने नाटशालाएं वगैरह इसका वर्णन आ रहा है शास्त्रों में, तो यहीं तक रुके अभी, अभी वहां तक तो पहुंचे नहीं है जो बारह खंड भगवान की वाणी सुनने को मिलती है।
हाँ
तो जो देवों ने ये सारा का सारा रचना समोसरण की थी बताई है, तो अपने को ये वैभव बताने का क्या लाभ?
हम्म आ, आ, अच्छा आ, प्रश्न प्रयोजनभूत है। सहज ही बात है ये कि भाई हम ये वर्णन पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं। मतलब पहली बात तो ये है कि हो सकता है कि व्यक्तिगत कोई जीव आज तक समोसरण में जाकर के नीचे बाहर ही अटक गया हो। सामान्य कथन ये है कि अनंत बार भगवान की दिव्य ध्वनि सुनी है, सामान्य कथन। व्यक्तिगत कोई जीव अटक होगा कि जो बाहर ही अटकता रहा हो। कई बार होता है ना कि जैसे सर सेठ हुकुमचंद के बारे में शिखर जी के दर्शन नहीं होने थे, बीच बीच में बाधा आ गई, कुछ हो जाए, ऐसे संभवतः व्यक्तिगत किसी का हो सकता है। दूसरी बात, सामान्य कथन की अपेक्षा से तो अनंत बार गया और भगवान की साक्षात दिव्य ध्वनि भी सुनी। तीसरी बात, प्रयोजन सुनने का इतना सा ही है कि इसको धारणा में विशेष बिठाने के बजाय एक बार ये तो हो कि भगवान का समोशरण कैसे होता है, क्योंकि इसको रूपस्थ ध्यान के अंतर्गत लिया, एक बात। दूसरा, जो जिनालय है जहां प्रतिदिन हम सुबह शाम जाते हैं, तो वहां जिनेंद्र भगवान यदि समोशरण की याद आ जाए तो महिमा और विशेष हो जाए। तीसरी बात कि पुण्य का उदय कितना, और रचना, जिस रचना को विश्व की सर्वोत्कृष्ट रचना बताया, दो ही रचनाओं के बारे में जिनागम में आता है, एक तो अकृत्रिम चैत्यालय और एक समोशरण। अकृत्रिम चैत्यालय और समोशरण। समोशरण में रचनाएं ज्यादा है अकृत्रिम चैत्यालय की तुलना में। समोशरण की जो रचनाएं हैं, जो विभिन्नताएं हैं, वो अनेक है। जो पढ़ने में आ रही, जो वर्तमान में अपने पास जिनागम है उसके अनुसार कह रहे हैं, क्योंकि कई आगम तो लुप्त भी हो गए ना। हो सकता है विशेष वर्णन यदि पढ़ते तो ये पता चलता है कि अकृत्रिम चैत्यालयों का, लेकिन दोनों ही, अब दोनों जो अलौकिक रचनाएं हैं जो जिनेंद्र भगवान से संबंधित है, जिन प्रतिमाओं से संबंधित है, दर्शन आदि के भाव से, कि इतना कई प्रयोजन हम ग्रहण कर सकते हैं अपनी अपनी समझ से, कि इतना बाहर में वैभव होने पर भी अंतरंग में राग का अंश भी नहीं है, राग का तो अभाव ही हो चुका है। हम्म, दसवें गुणस्थान के अंत में तो सब मोहादिक नष्ट हो गए, उसका तो अभाव ही हो गया। लेकिन ये जो रचना है, यदि अपना उपयोग यहाँ रहे तो उपयोग की निर्मलता हो जाए, ये भी हमारे लिए एक लाभ हो जाएगा। और सामान्य कथन की बजाय विशेष कथन हमेशा ही प्रयोजनभूत होता है। जिन मंदिर समोशरण का प्रतिरूप है, तो हालांकि हूबहू प्रतिरूप नहीं है, तो वो रचना कैसी थी वो उसके जानकारी भी हो जाए, ये भी एक प्रयोजन होता है। और सामान्य कथन से विशेष कथन बलवान इसलिए होता है कि ज्ञान के साथ परिणामों की विशुद्धि हो जाती है, तो ये भी एक हमारा प्रयोजन रहता है। जैसे अन्य संसार के कार्य करते हैं उसकी बजाय ये कार्य, इसके अलावा अन्य पढ़ते हैं प्रथमान योग आदि, केवल ज्ञान हो गया, तो केवल ज्ञान तीर्थंकरों को हो गया, तो उसके बाद कुबेर इंद्र की आज्ञा से समोशरण की रचना करता है, इतना पढ़ करके पुराणों में हम आगे बढ़ जाते हैं, तो वो समोशरण कैसा, इस दृष्टि से, इस जिज्ञासा से भी हम पढ़ सकते हैं। और ध्यान के प्रकरण में तो रूपस्थ ध्यान में इसका प्रकरण आया ही है। ज्ञानियों को तो रूपस्थ ध्यान का भी कारण बने और हमारे परिणामों की विशुद्धि का भी निमित्त बन सकता है। विशेष ज्ञान होने से और जिन मंदिर प्रतिरूप होने से, प्रतिदिन जिन मंदिर में हम जाते हैं, सुबह शाम जाते हैं, तो दर्शन के समय ये भी विशेष ज्ञान हो जाए तो ठीक है, है ना। कल मैं नहीं आऊँगा, परसों आ जाऊँगा, है ना।